नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar top. मैं हूं आदेशपुरी। आपको बता दें कि बीपीएससी सड़सठवीं को लेकर आपत्ति मांगी गई थी। प्रश्न का जो है वो आ, मॉडल आंसर आयोग के द्वारा परीक्षा खत्म होने के अगले दिन जारी कर दिया गया था। और आपको बता दें कि 10 प्रश्नों पर आपत्ति है छात्रों की। लगभग 1500 छात्रों ने आपत्ति दर्ज कराई है आयोग के प्रश्नों को लेकर। हालांकि बीपीएससी का जो परीक्षा लिया गया उसके बाद छात्रों का यही कहना था कि सारे प्रश्न काफ़ी अच्छे थे, किसी तरह की गड़बड़ी नहीं थी, लेकिन 10 प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज की गई है। 1500 छात्रों ने आपत्ति दर्ज किया है। इसके बाद बताएं आपको कि जैसा कि आयोग का कहना है कि एक टीम बैठेगा जो कि शिक्षकों का होगा, जो आपत्ति दिया गया है उन आपत्तियों पर विचार किया जाएगा, उनके सही उत्तर खोजे जाएंगे और उसके बाद जो है उसी आधार पर पीटी के रिजल्ट जारी किए जाएंगे। जो सूचनाएं निकल के आ रही है उसको आपको बता दें हम कि बीपीएससी द्वारा ली गई सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के 10 प्रश्नों के जवाब पर परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों ने आपत्ति दर्ज की है। आपत्ति दर्ज कराने वाले अभ्यर्थियों की संख्या लगभग 1500 है। आपको बता दें कि सड़सठवीं bpsc pt के लिए छः लाख दो हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। परीक्षा के बाद बीपीएससी ने प्रोविजनल आंसर की जारी करते हुए अपनी वेबसाइट पर सूचना दी कि यदि किसी अभ्यर्थी को किसी सवाल सवाल पर आपत्ति है तो वे 12 अक्टूबर तक निर्धारित फॉर्मेट में प्रमाण सहित आपत्ति आयोग के कार्यालय को भेजे। निर्धारित समय के दौरान 1500 अभ्यर्थियों की आपत्ति आयोग कार्यालय में प्राप्त हुई है और इस पर अब गहन विचार किया जाएगा। प्रश्नों के उत्तर खोजे जाएंगे, जो छात्रों ने प्रमाण दिए हैं उनकी जांच की जाएगी और अंत में एक आदर्श जो मॉडल आंसर है उसके आधार पर जो पीटी के ओएमआर सीट हैं उनकी जांच की जाएगी और 14 नवंबर देर शाम तक पीटी का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। लगभग 10,000 के आसपास पीटी के रिजल्ट जारी किए जाएंगे। जो शिक्षक हैं, जिन्हें से हमने आपको दिखाया भी कट ऑफ को लेकर, कट ऑफ के बारे में सभी का अमूमन यही कहना है कि 100 के आसपास कट ऑफ रहने की संभावना है। 102 रहे, 103 रहे, संतानवे रहे, अंठानवे रहे, यानी कहा जाए तो संतानवे से लेकर 103 के बीच में कट ऑफ के बारे में शिक्षकों का कहना है कि जनरल कैटेगरी मेल का कट ऑफ इतना के आसपास हो सकता है। तो अब देखिए क्या होता है। हालांकि जो एग्जाम दे के छात्र आए, बहुत सारे छात्रों से हमने भी पूछा कि क्या बीपीएससी के प्रश्न जो कि हर एक साल कुछ गलत होते थे, अटपटे होते थे, जिसको लेकर मुकदमेबाजी भी होती थी, क्या प्रश्न गलत थे? तो छात्रों का कहना था कि नहीं, प्रश्न सभी सही थे, किसी भी तरह की गलती नहीं है। लेकिन 1500 छात्रों को लगता है कि 10 प्रश्न जो हैं वो आपत्तिजनक हैं, उनके उत्तर जो हैं उन पर उनको ऑब्जेक्शन है। तो जांच होगा और इसके बाद रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद उसका भी मॉडल आंसर की जो है वो जारी किया जाएगा। तो देखिए क्या होता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल the Bihar top को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी आपको यही मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।